दोस्तों कल मार्केट में अचानक से उछाल आ गया तो हमें एक परिचित मिल गए और वो हमें ही गरियाने लगे, बोले तुम्हें कुछ नहीं आता, मार्केट में देखो रिकवरी आ गई, उछाल आ गया, हमने फलाने ढिमकाने शेयर में पांच परसेंट दस परसेंट का मुनाफा कमा लिया, तुम बैठे रहो, तुमसे कुछ नहीं हो सकता। तो भैया जी हमने उनसे कहा कि भैया जी थोड़ा हवा खा लो, जरा चार्ट देखो। चर्चा की हुई है दोस्तों हम सभी ने कि भैया जी जो गुलाबी तार है अठारह आठ सौ का, वो सपोर्ट का काम करता है। और दोस्तों ये गुलाबी तार कोई आज की बात नहीं है, हमेशा निफ्टी के चार्ट पर बहुत मजबूत सपोर्ट रहता है। तो टप्पा खाना तो बनता था और मार्केट ने टप्पा खाया भी। लेकिन दोस्तों जो लोग बड़ी मूछों पर ताव दे रहे हैं कि भैया जी दुख भरे दिन बीते रे भैया अब सुख आयो रे, उनको हम चेतावनी देना चाहेंगे कि भैया जी ऊपर की जो लाल बिजली है उस पर फोकस कीजिए। मार्केट का ट्रेंड बदल चुका है। अब गिरावट के बाद जो उछाल आता है उसमें फिर बिकवाली आती है और ज्यादा बिकवाली आती है, क्योंकि बेचने वाली शक्तियां अभी भी खत्म नहीं हुई हैं। विदेशी निवेशकों की बिकवाली जारी है, इजराइल युद्ध चल रहा है, यूक्रेन युद्ध रुका नहीं है, बॉन्ड यील्ड चढ़ी हुई है, डॉलर इंडेक्स गिरा नहीं है, कच्चा तेल भी ऊपर है। अरे भैया जी आप हमें बताइए कि मार्केट के गिरने के साथ ऐसी कौन सी फंडामेंटल चीज बदल गई जिससे मार्केट में अचानक से रिकवरी आ जाएगी। हमारे सामने भारत में विधानसभा चुनाव है, उसके जस्ट बाद लोकसभा चुनाव है, मतलब दो बड़े इवेंट के पहले मार्केट सरपट सरपट भाग जाएगा, इसकी संभावना कम है। भैया जी जिन लोगों के पास बीस पच्चीस हजार रुपए हैं वो तो अभी लगा के पांच दस परसेंट प्रॉफिट कमा के अपनी मूछों पर ताव देते रहेंगे, लेकिन बड़ा निवेशक जिनमें कुव्वत होती है मार्केट को ऊपर चढ़ाने की, वो इतने बड़े इवेंट के पहले थोड़ा हवा का रुख देखना पसंद करते हैं। इसलिए हमारा आपसे निवेदन है कि भाई साहब ये जो डेड कैट बाउंस आ रहे हैं, मरी हुई बिल्ली जो उछल रही है, ये धोखाधड़ी हो सकती है। इसलिए गिरती हुई तलवार को पकड़ने की कोशिश मत कीजिए। मार्केट गिरेगा, प्रॉपर राउंडिंग बॉटम बनेगी, उसके बाद ही मार्केट में सस्टेनेबल लंबे समय के लिए उछाल आएगी। ये चीज जो हम बता रहे हैं ये अनुभव से आप भी सीख जाओगे, बशर्ते आपने अगर तीन चार गिरावटें देखी हैं तो जो हम कह रहे हैं वो आपके दिमाग में उतर गई होगी अभी तक बात। पॉइंट यह है कि भैया जी तेजाई नहीं करनी है, ऐसा ना हो कि आप जो है समय से पहले अपना कैश रिजर्व डिप्लॉय करके ट्रैप हो जाएं।